कल हमने प्रथम विश्व युद्ध में कौन कौन से कारण थे क्या क्या परिबल थे, वो पढ़े थे, जैसे आर्थिक परिबल था, सैन्य परिबल था, गुटबंदी थे, ऐसे छह परिबल थे। और हमने देखा था कि यूरोप ने कैसे है ना अफ्रीका और एशिया पे अपने उपनिवेशवाद और अपनी लालसा के कारण अपनी सत्ता को कैसे बढ़ाया था। अब आज हम पढ़ेंगे प्रथम विश्व युद्ध की घटनाएँ कि प्रथम विश्व युद्ध में ऐसी कौन कौन सी घटनाएँ घटित हुई थी। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान मित्र राष्ट्रों के पक्ष में 24 और दूरी राष्ट्रों के पक्ष में चार राष्ट्रों ने युद्ध में भाग लिया। अब ये क्या बोल रहे हैं? मित्र राष्ट्र, जो भी मित्र मित्र राष्ट्र थे वो 24 थे, हमने देखा था कल गुटबंदी हुई थी, और जो धुरी राष्ट्र थे जो इनके साथ नहीं थे उनमें चार राष्ट्रों ने युद्ध में भाग लिया। जर्मनी ने शुरुआत में यूरोप में उल्लेखनीय विजय प्राप्त की। जर्मनी में जो युद्ध हुआ था जर्मनी के साथ, उसमें क्या हुआ? यूरोप में उल्लेखनीय विजय प्राप्त हुई। फ्रांस की सेना को उसने नष्ट कर डाला। किसने? फ्रांस, जर्मनी ने फ्रांस की सेना को क्या कर डाला? नष्ट कर डाला। उसके भयानक सबमरीन युद्ध करके मित्र राष्ट्रों के अनेक जहाज को डुबा दिया। सबमरीन, सबमरीन आप देखते हो ना, जिसको हम पनडुब्बी कहते हैं, समुद्र के अंदर होती है पनडुब्बी, उसको हम कहते हैं, तो वो युद्ध के लिए यूज में ली जाती है, उपयोग में ली जाती है। तो क्या किया उन्होंने? भयानक इन सबमरीन युद्ध किया समुद्र के नीचे से और उनके अनेक जहाजों को क्या कर दिया? डुबा दिया। टैंकों, जहरीली गैसों आदि का लाखों सैनिकों तथा नागरिकों की जनहानि हुई, जानहानि हुई। अब देखो कितने लोग थे वहाँ पर, उनके, उनके यहाँ वो भी मर गए, और जो जहरीली गैस थी उसके अंदर, उन टैंकों के अंदर, उससे वहाँ के लोग और सैनिकों को बहुत हानि हुई। रूस में क्रांति 1917 में हुई, इसलिए रूस युद्ध से हट गया। अब रूस के अंदर कब क्रांति हुई थी? 1917 में। जर्मनी उस समय खूब शक्तिशाली था। अब कौन था उस समय प्रथम विश्व युद्ध के अंदर? जर-, जर्मनी। उसमें एक अमेरिकी स्टीमर ल्यू-, ल्यूसिटानिया को डुबा दिया था। अब अमेरिका जो स्टीमर था उसको क्या किया था उन्होंने? डुबा दिया था। इसमें एक सौ सैंतालीस अमेरिकन सैनिक डूब गए। एक जहाज का नाम है, उसके अंदर कितने लोग डूब गए, कितने सैनिक थे? एक सौ सैंतालीस। परिणाम स्वरूप अप्रैल 1917 में अमेरिका मित्र राष्ट्रों के पक्ष में शामिल हो गया। फिर वो जो 24 मित्र राष्ट्र थे उसके साथ कौन शामिल हो गया? अमेरिका। कब हुआ? अप्रैल 1917 में। उसके साथ पनामा, ग्रीस, क्यूबा, चीन और श्याम जैसे राष्ट्र मित्र राष्ट्रों के पक्ष में जुड़े। फिर चीन भी, क्यूबा भी, श्याम, ये सारे राष्ट्र इन 24 राष्ट्रों के साथ जुड़ गए। इससे मित्र राष्ट्रों की शक्ति में वृद्धि हो गई। और क्या हो गया? वो सारे सैनिक जब उसमें जुड़ जाएँगे तो क्या होगा? उनकी शक्ति बढ़ेगी। अमेरिकी सेना, सेना के समक्ष जर्मन सेना नहीं टिक पाई। अब अमेरिका के सामने जर्मन सेना नहीं टिक पाई। समग्र युद्ध का पासा पलट गया और क्या हो गया? जो जर्मनी के पास था उस, वो सब अब कहाँ चला गया? अमेरिका और के पास। सितंबर 1918 के अंदर बल्गेरिया, तुर्की तथा ऑस्ट्रिया मित्र राष्ट्रों के शरण में आ गए। जो बल्गेरिया, तुर्की और ऑस्ट्रिया जो जर्मन के साथ थे वो अब किसके साथ आ गए? मित्र राष्ट्रों के साथ। अक्टूबर 1918 में जर्मन सम्राट केसर राज सत्ता छोड़कर भाग गया। अब उस वो कुछ भी नहीं था, उसके पास कुछ नहीं था, इसलिए वो अक्टूबर 1918 में क्या करा, अपने जो राज सत्ता थी, अपनी सत्ता को छोड़कर वहाँ से भाग गया। जर्मन गणतंत्र ने 11 नवंबर 1918 को मित्र राष्ट्रों की शरणागति स्वीकार कर युद्ध विराम समझौता पर हस्ताक्षर किया और विश्व युद्ध का अंत हुआ। तो देखो 11 नवंबर 1918 को क्या हुआ, उन्होंने शांति के लिए, युद्ध विराम के लिए हस्ताक्षर किए और विश्व युद्ध का क्या हो गया, अंत हो गया। अब हम पढ़ते हैं विश्व युद्ध के परिणाम, तत्कालिक परिणाम के क्या-क्या परिणाम थे। तो सबसे पहला था जान माल की हानि। बहुत से लोगों की मृत्यु हो गई थी। लगभग 6.5 करोड़ लोगों ने युद्ध में भाग लिया था। कितने लोगों ने? 6.5 करोड़ लोगों ने। 1 करोड़ लोगों की मृत्यु हुई थी। कितनी? उसमें से 1 करोड़ लोग मर गए थे। 2 करोड़ घायल हुए थे। 70 लाख लोग सदा के लिए विकलांग बने थे। क्यों? क्योंकि जहरीली गैस और विस्फोट के कारण क्या हो गए थे, वो विकलांग हो गए थे। युद्ध के बाद महामारी, भूखमारी, हत्याकांड के कारण मरने वाले लोगों की संख्या अधिक हो गई। देखो भूखमरी तो हो ही जाएगी, क्यों? क्योंकि ज़्यादा हानि हुई थी, हत्याकांड होने लगे, महामारी मतलब जैसे अभी अभी कोरोना महामारी है वैसी वहाँ पर भी क्या होने लगी, महामारी आने लगी, जिससे मरने वालों की संख्या में क्या हो गई, वृद्धि हो गई। युद्ध में कुल खर्च का आंकड़ा तीन सौ सैंतीस अरब डॉलर मतलब 6.5 अरब पाउंड हुआ था। तो इतना सारा खर्चा होने के कारण क्या हो गया, वहाँ पर भूखमरी आ गई। दूसरा है आपका सामाजिक परिवर्तन। विश्व में हर एक राष्ट्र के पुरुषों के युद्ध में शामिल होने से कौटुंबिक एवं व्यावसायिक उत्तरदायित्व स्त्रियों के सर पर आ पड़ा। अभी क्या बोल रहे, सामाजिक परिवर्तन, समाज के अंदर कैसा परिवर्तन हुआ था कि विश्व में हर एक राष्ट्र के जो पुरुष थे वो कहाँ चले गए थे, युद्ध में चले गए थे। तो जो व्यावसायिक व्यवसाय चलाने का उत्तरदायित्व किसके पास आ गया था, स्त्रियों के पास। घर की चार दीवारी से बाहर आकर व्यवसायिक क्षेत्र में सफलतापूर्वक उत्तरदायित्व संभाला और स्त्रियों ने क्या किया, जो घर की चार दीवारी थी उससे बाहर आई और व्यवसाय के क्षेत्र में अग्रणीय योगदान दिया। इससे उनमें पुरुषों के सम-, समक्ष समकक्ष होने के आत्मविश्वास में वृद्धि हुई। तो उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस आया, आत्मविश्वास आया कि हम भी पुरुषों के समान काम कर सकते हैं। उनमें समानता की भावना का उदय हुआ। और कौन सी भावना का उदय हुआ, समानता की भावना का उदय हुआ। परिणाम स्वरूप स्त्री मताधिकार की मांग उठी कि भाई स्त्रियों के लिए भी क्या होना चाहिए, मताधिकार होना चाहिए। युद्ध के दौरान जीवन जरूरी की वस्तुओं के उत्पादन में कमी आई थी। क्यों? क्योंकि कितने तीन सौ सैंतीस अरब डॉलर खर्च हुए थे। इसके अभाव, बेरोजगारी, भूखमरी, हड़ताल, तालाबंदी आदि समस्याएं शुरू हो गई। क्यों? क्योंकि पैसे के बिना कोई उद्योग चल नहीं सकता था। लोग अपार कठिनाइयों का सामना कर रहे थे। बालकों की स्थिति अधिक दयनीय बनी हुई थी। क्यों? क्योंकि उनको भी चाहिए। फिर था आ, वेलेक्स की संधि जून उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस। प्रथम विश्व युद्ध के अंतिम चरण में जर्मनी द्वारा मित्र राष्ट्रों की बिना शर्त शरणागति स्वीकार करने से युद्ध का अंत हुआ। उन्होंने कोई शर्त नहीं रखी थी। उसके पश्चात मित्र राष्ट्रों ने राजधानी पेरिस में शांति प्रक्रिया अपनाई। कहाँ? राजधानी जो पेरिस थी उसमें शांति प्रक्रिया के अब युद्ध नहीं करेंगे, अपनाई। उसमें अट्ठावन कमीशनों की रचना की गई। कितने कमीशन थे? अट्ठावन। एक सौ पैंतालीस बैठकें, उसके अंदर कितनी बैठकें हुई थी? एक सौ पैंतालीस। पेरिस शांति सम्मेलन में जर्मनी के साथ जो समझौते किए गए वह वलेक्स के शीश महल के लिए, इसलिए उसे वेलेक्स की संधि के रूप में जाना जाता है। अब ये बोल रहे हैं उसको वलेक्स के शीश महल क्यों जाता है? क्योंकि वो क्या था? मिरर हाउस था। वहाँ पर सारी जगह क्या लगे हुए थे? मिरर लगे हुए थे, कांच लगे हुए थे, इसलिए उसको क्या कहा जाता है? वर्सेल की संधि। वर्सेल्स की संधि में चार प्रकार की व्यवस्था थी। प्रादेशिक व्यवस्था, सेना में कमी और निशस्त्रीकरण, युद्ध हर्जाने में किस्त की व्यवस्था और अन्य व्यवस्था। क्या क्या थी कि भाई सबसे पहले हमको प्रदेश की अच्छी व्यवस्था करनी, सेना की जो कमी हुई और जो निशस्त्रीकरण हुआ उसको पूर्ण करना है, युद्ध का हर्जाने को क्या करना है, किस्त के साथ भरना है और दूसरी अन्य व्यवस्था। इन संधि में अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री लॉर्ड जॉर्ज, फ्रांस के प्रधानमंत्री क्लेमेंसो और इटली के आर्नाल्डो ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस युद्ध में जर्मनी को उत्तरदायी माना गया। क्या कहा गया कि ये युद्ध किसके कारण हुआ था? जर्मनी के कारण। जर्मनी में 6.5 अरब पाउंड का युद्ध दंड लादा गया। अब क्या बोल रहे हैं कि आपको 6.5 अरब जो हमने यहाँ ऊपर देखा था 6.5 अरब, वो पूरा का पूरा खर्च अब किसको देना है? जर्मनी को। उसका रूहर प्रांत जैसे प्रदेश फ्रांस को देना पड़ा। जैसे रूहर बहुत बड़ा प्रांत है, वो उसको किसको देना पड़ा? फ्रांस को देना पड़ा। उसकी राइन नदी अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग के लिए खोल दी गई। वहाँ पर कौन से नाम की नदी थी? राइन नदी, जिसको अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग, जलमार्ग आपको पता है ना, जहाज जहाँ से सामानों को हम ले जा सकते हैं। फ्रांस की सीमा पर स्थित राइनलैंड प्रदेश में किलाबंदी करने से मना कर दिया गया तथा वह खनिज समृद्ध प्रदेश पंद्रह वर्ष के लिए फ्रांस को दे दी गया। अब उन्होंने क्या कहा कि जो राइन लैंड है, जो राइन नदी के किनारे पर है, उस पर किलाबंदी नहीं होगी और वहाँ खनिज के लिए, वो कैसा था, वहाँ पर बहुत सारा खनिज मिलता था, तो वो पंद्रह वर्षों के लिए किसके पास चला गया? फ्रांस के पास। उसके अधिकांश उपनिवेश किए गए आलेस और लॉरेंस फ्रांस को वापस देने पड़े। जो उन्होंने आल्सेस और लॉरेंस फ्रांस से लिए थे वो वापस देने पड़े। इसके उपरांत हर एक वर्ष बड़ी मात्रा में उसे कोयला और लोहा फ्रांस और मित्र राष्ट्रों को युद्ध मुआवजे के रूप में देना पड़ा। क्या देना पड़ा? हर वर्ष वहाँ पर कोयला और लोहा सबसे ज़्यादा मिलता था, तो उसको पैसों की जगह उनको मित्र राष्ट्रों को देना पड़ा। इन सभी शर्तों पर जर्मनी से बंदूक की नोक पर ज़बरदस्ती हस्ताक्षर करवाए गए, ठीक है, वहाँ साइन करवाई गई, हस्ताक्षर करवाए गए। कहाँ? इन सभी शर्तों पर।
इससे जर्मन लोगों में हताशा और निराशा पैदा हुई। क्या हो गया? वो निराश हो गए। परिणाम स्वरूप जर्मनी की अर्थव्यवस्था छिन्न भिन्न हो गई। दूरगामी परिणाम, युद्ध से पराजित राष्ट्रों के साथ संधि की गई, जिसे बैर की भावना थी। जो है ना, युद्ध के में पराजित राष्ट्र थे उनसे संधि तो की, पर कैसी उसमें भावना थी? बैर की, बदले की भावना। इसलिए जगत में शांति स्थापित नहीं हो सकी। इसलिए शांति स्थापित, जहाँ बैर होता है वहाँ शांति स्थापित नहीं होती। साम्यवादी रूस को राष्ट्र संघ में स्थान नहीं दिया गया। रूस को किसके अंदर? राष्ट्र संघ जो एक संघ है उसमें स्थापित नहीं किया गया, स्थान नहीं दिया गया। अमेरिका राष्ट्र संघ में शामिल नहीं हुआ। इसलिए ऐसा कह सकते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध की शांति प्रक्रिया में ही द्वितीय विश्व युद्ध का कारण निर्मित हुआ। मतलब प्रथम विश्व युद्ध में शांति तो हुई, लेकिन कुछ ऐसे कारण थे जिन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध को क्या कर दिया, वापस से निर्मित किया। अब आपका नेक्स्ट आता है रूस में बोल्शेविक क्रांति 1917 में। ईस्वी 1917 में रूस में क्रांति हुई। वह विश्व के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। ये क्या करते हैं, इतिहास के अंदर महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है जो 1917 में रूस की क्रांति में हुई थी, रूस की बोल्शेविक क्रांति। राजनीतिक परिबलों में रूस की जनता जारशाही के दमन के अंतर्गत कुचली जाती थी। अब ये क्या बोल रहे हैं, राजनीतिक जो राजा वगैरह थे उनके जो कारण से रूस की जनता थी उनके ऊपर क्या हो रहा था, दमन हो रहा था। रूस में वंश परंपरागत रूप से आने वाले सभी जार राजा तानाशाह और निरंकुश शासन चलाते थे। सब अपना है ना मतलब निरंकुश शासन चलाते थे और तानाशाही बताते थे। जार के शासन में प्रजा के पास कोई अधिकार नहीं था। वो क्या बोल रहे हैं, हमारे पास कोई अधिकार नहीं, प्रजा के पास कोई अधिकार नहीं था। सारा अधिकार किसके पास था, जार के शासन के पास। प्रजा पर उन राजाओं की निरंकुश जारशाही इतनी अधिक कठोर थी कि कोई व्यक्ति अधिकार की मांग करे तो उसके ऊपर अत्याचार, दमन और जुल्म किया जाता अथवा साइबेरिया की हड्डी जमा देने वाली कातिल ठंड में भेजने की सजा दी जाती। अब ये क्या बोल रहे हैं कि प्रजा का यदि कोई व्यक्ति अपनी समस्या उनको बताता या किसी चीज़ के ऊपर ऑब्जेक्शन उठाता तो वो क्या करते थे, मतलब है ना उनको ऐसा लगता था कि नहीं ये हमारा अधिकार है और उसकी मांग करते थे, और अगर वो नहीं कर मतलब देने के लिए मना करते थे तो वो क्या करते थे, वहाँ के राजा उनको जो साइबेरिया की कातिल ठंड है वहाँ पर भेज देते थे। यह निरंकुश और अत्याचारी राजतंत्र प्रजा के लिए कैसा हो गया, दुख भरा, गरीबी और यातनाओं का कारण बन गया। रूस के किसान खेतदास तथा मजदूरों को बहुत अधिक काम करने पर उन्हें पर्याप्त मुआवजा नहीं मिलता था, उनकी स्थिति कंगाल बन गई। देखो जो रूस के किसान थे, जो खेतों के अंदर काम करते थे, जो मजदूर थे, वो जितना काम करते थे उतना उनको मुआवजा या पैसा। फादर गपोन नामक पादरी के नेतृत्व में एक विशाल जुलूस के रूप में लोग जार के निवास स्थान विंटर पैलेस गए। 22 जनवरी 1905 को, कब था वो? रविवार का दिन था, 22 जनवरी 1905 को। किसके नेतृत्व में? फादर गपोन नामक पादरी के। वे सभी लोग निशस्त्र थे, उनके पास कोई शस्त्र नहीं था। कुछ लोगों के हाथ में जार की तस्वीर थी, जो राजा था जार उसकी तस्वीर थी, उसके अंदर कुछ सूत्र लिखे थे, रूस के छोटे प्रभु चिरंजीवी हो। उस निर्दोष निर्दोष लोगों पर जार के सैनिकों द्वारा अंधाधुंध गोलियाँ चलाई। वो निशस्त्र थे, लेकिन उन्होंने क्या किया, वहाँ के सैनिकों ने उनके ऊपर अंधाधुंध गोलियाँ चलाई। उसमें हजारों निर्दोष लोग मारे गए। जहाँ जार का महत्व था, उस सेंट पीटर्सबर्ग का बर्फ खून से लाल हो गया। आप देखते हो ना, बर्फ बर्फ वाइट होती तो पूरा कैसा हो गया, लाल। उस दिन को इतिहास में खूनी रविवार के नाम से जाना जाता है। मतलब 22 जनवरी 1905 को जो वो रविवार था, तब वहाँ पर क्या हुई थी, खून की होली खेली गई थी, इसलिए उसको खूनी रविवार के नाम से जाना जाता है। उसी समय रूस जापान युद्ध 1904-1905 में छोटे से राष्ट्र जापान द्वारा विशाल का यूरोपीय राष्ट्र रूस को दी गई पराजय से जारशाही की कमजोरी का पर्दाफाश होने पर रूस की अधिकांश प्रजा आक्रोश में आ गई। फिर क्या किया, जो जापान का राजा थे उन्होंने युद्ध किया और किसको पराजित कर दिया, जारशाही को। रूसी प्रजा का रोष परख कर उसे शांत करने के लिए वर्षों से नहीं बुलाई गई डूमा धारा सभा बुलाने की घोषणा की गई। समयांतर पर चार डूमा बुलाई गई, परंतु वे प्रजा को संतुष्ट करने जैसे कदम उठाने से पहले ही बर्खास्त कर दी गई। मतलब ऐसी बैठक जिसके अंदर यह ध्यान दिया जाए कि प्रजा के जो लोग हैं वो क्या रहे, संतुष्ट हों। 8 मार्च 1917 को पेट्रोग्राड के कुचले हुए मजदूरों ने हड़ताल की। इस तब इस घटना को दबा देने के लिए जार ने सेना भेजी, परंतु सेना ने गोली चलाने से मना कर दिया। सेना ने कहा हम गोली नहीं चलाएँगे। परिणाम स्वरूप वहां पर क्या हुई, क्रांति का आरंभ हुआ। जारशाही के पतन के बाद केरेंस्की के नेतृत्व वाली मेन्शेविक पक्ष अल्पमत के हाथ में सत्ता आई। जार शाह का पतन होने से एकमात्र लेनिन को छोड़कर रूस के सभी लोग खुश थे। लेनिन को छोड़कर बाकी सब लोग खुश थे कि भाई जारशाही के वहां से सब कुछ चला गया। परंतु परंतु या लेकिन कार्ल मार्क्स की विचारधारा के अनुसार श्रमजीवियों के वर्चस्व में विश्वास करता था। वो क्या करता था, श्रमजीवियों के कि उनका भी क्या है, वर्चस्व है। परिणाम स्वरूप उसने बोल्शेविकों को मेंशेविकों के विरुद्ध उकसा कर नवंबर 1917 के अंतिम क्रांति उनके सत्ता प्राप्त कर ली। फिर उन्होंने क्या किया, रूस के जो लोग थे उनको दूसरे लोगों के विरुद्ध है ना क्या किया, उकसा दिया, जो समाजवादी बोल्शेविक क्रांति के रूप में जानी जाती है। इस तरह 300 वर्ष पुराना शासन जारशाही अब समाप्त हो गया। 300 वर्ष के इतिहास में रूस पहली बार जार विहीन बना था। अब विश्व युद्ध, विश्व शांति के, के लिए प्रयास, क्या-क्या प्रयास किए गए थे विश्व शांति के लिए? राष्ट्र संघ। विश्व युद्ध की भयानकता ने विश्व के देशों को विश्व शांति की अनिवार्यता समझाई और उसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन की आवश्यकता समझने, समझ में आने पर एक विश्व शांति की दिशा में तत्क्षण और सक्रिय रूप से विचार करना पड़ा कि भाई विश्व में अब इतने युद्ध हो रहे हैं, इतनी जनमान की हानि हो रही है, तो हमको क्या करना है, शांति स्थापित करनी है।
अमेरिका के राष्ट्रपति वुडरो विल्सन ने राष्ट्र संघ की स्थापना में विशेष योगदान दिया। अभी हमने पढ़ा था बीच में राष्ट्र संघ। वुडरो विल्सन ने चौदह मुद्दों को आगे रखकर पेरिस शांति प्रक्रिया में 10 जनवरी 1920 को राष्ट्र संघ की रचना की थी। कब की थी? 10 जनवरी 1920 को एक राष्ट्र संघ की रचना की। उसके अंदर चौदह मुद्दे थे। अब राष्ट्र संघ की स्थापना तो की, पर उसके क्या क्या उद्देश्य थे? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की व्यवस्था करना कि भाई अंतर्राष्ट्रीय जो भी देश उसमें शांति और सुरक्षा स्थापित करना, प्रत्येक राष्ट्र द्वारा अन्य राष्ट्र की अखंडता बनाए रखना, कोई भी राष्ट्र दूसरे राष्ट्र की अखंडता को ना तोड़े, युद्ध नीति का त्याग करे। कौन सी नीति? युद्ध नीति का। अंतर्राष्ट्रीय संबंध विकसित करे। क्या करे? अंतर्राष्ट्रीय एक दूसरे से अच्छे संबंध बनाए। अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का शांतिपूर्ण ढंग से या मध्यस्थता द्वारा हल निकालना। क्या करना? अंतर्राष्ट्रीय झगड़ों का शांतिपूर्ण ढंग से और जो मध्यस्थ हल है उसको निकालना, युद्ध नहीं करना। यदि कोई राष्ट्र राष्ट्र संघ या मध्यस्थता की अवहेलना करे तो उसे बागी राष्ट्र घोषित करना। यदि कोई इन नियमों को तोड़ता है तो उसको बागी क्या कर देना चाहिए? घोषित कर देना चाहिए। बागी मतलब अब निकाल देना चाहिए। विश्व स्थाप विश्व शांति की स्थापना करने के लिए स्थापित राष्ट्र संघ महासत्ताओं की साम्राज्यवादी नीति को अंकुश में नहीं रख सका। फिर भी ये जो उद्देश्य थे वो पूर्ण नहीं हुए और उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हो गई। कौन से युद्ध की? द्वितीय विश्व युद्ध की। तो आपको समझ में आया कि कौन कौन से कारण थे विश्व शांति के लिए राष्ट्र संघ बनाया, उसके क्या क्या उद्देश्य थे। Thank you.